Infinix G T ten Pro five G unboxing, review and comparison. तो यहाँ पर गाइस मैंने रिसेंटली परचेस किया है, इन्फिनिक्स की तरफ से लॉन्च हुआ Infinix G T ten Pro five G two fifty six G B eight G B RAM वाला वेरिएंट। तो यहाँ पर गाइस ये जो स्मार्टफोन है इंडिया में लॉन्च हो चुका है और ये जो स्मार्टफोन है इसका जो प्राइस है आपको देखने को मिलेगा ट्वेंटी थाउजेंड यानी कि बीस हज़ार रुपये का ये स्मार्टफोन है। और ये आपको दो वेरिएंट्स में अवेलेबल मिलता है, ब्लैक कलर और सिल्वर कलर। तो मैंने जो परचेस किया है वेरिएंट ये है बेसिकली एक सिल्वर कलर, because सब लोग ब्लैक ही परचेस कर रहे थे, तो मैंने सोचा कि मैं सिल्वर परचेस करता हूँ और यहाँ पर मैं आपको इसका एक्जैक्टली लुक देखने को मिलता हूँ। तो जो स्मार्टफोन है इसे मैंने परचेस किया है बीस हज़ार रुपये में फ्लिपकार्ट से, जो कि आज मुझे डिलीवर हो चुका है। तो आज हम यहाँ पर Infinix G T ten Pro five G का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करेंगे और यहाँ पे देखते हैं कि एक्जैक्टली ये स्मार्टफोन में आपको कैसे लुक्स एंड डिजाइन आपको देखने को मिलते हैं। तो जो बॉक्स है इस बॉक्स का पैकेजिंग आपको काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव देखने को मिलता है और इन्फिनिक्स के जितने भी सारे जो स्मार्टफोन्स लॉन्च होते हैं इन्फिनिक्स उसमें काफ़ी अच्छे लेवल का जो है पैकेजिंग यहाँ पे करता है और मुझे ट्रस्ट में इन्फिनिक्स का जो अनबॉक्सिंग पैकेज है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट भी करता है। तो यहाँ पर बॉक्स के बैक साइड में इसके पूरे डिटेल्स मेंशन है, जैसे कि इसमें आता है ये जो वेरिएंट है मेरे पास eight G B RAM and two fifty six G B variant है। इसमें आता है मीडियाटेक का processor Dimensity eight zero five zero वाला प्रोसेसर। इसमें जो है six point six seven inch का एक एमोलेड डिस्प्ले आता है one twenty hertz refresh rate के साथ में वन जीरो एट मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा आता है और जो सेल्फी कैमरा है वो है thirty two megapixel, five thousand M H की बैटरी, फोर्टी फाइव what का चार्जर और इसमें यहाँ पर आपको एल ई डी भी देखने को मिलता है because इसमें काफी अच्छा लेवल का आपको बैक साइड में एक एल ई डी नोटिफिकेशन light का आपको डिजाइन देखने को मिलता है। Trust me it's completely worth it. और इसमें ऑब्वियसली बात है वर्चुअल रैम का भी आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा। सो now इसे ओपन करते हैं। इन्फिनिक्स के जितने भी सारे स्मार्टफोन्स होते हैं उनमें आपको जो पैकेजिंग है वो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे लेवल का देखने को मिलता है, ट्रस्ट मी। और यहाँ पर स्टार्टिंग में मुझे जो वेरिएंट यहाँ पे मिला है देखिए, तो ये है इन्फिनिक्स का बॉक्स जो आपको ऐसे लुक्स में देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको एम्पलीफायर स्पीकर का भी ऑप्शन मिलता है जिसमें आप यहाँ पर मोबाइल को प्लेस कर सकते हो और उसके बाद यहाँ पर आपको एम्पलीफायर का साउंड देखने को मिलेगा। और ये प्योरली गाइस एक गेमिंग स्मार्टफोन है, इसलिए इसमें पूरा का पूरा गेमिंग इफेक्ट यहाँ पे दिया गया है। और ट्रस्ट मी ये इन्फिनिक्स का ऐसा फर्स्ट स्मार्टफोन है जिसमें आपको पूरा एक अट्रैक्टिव लुक देखने को मिलता है। तो इसको साइड में रखते हैं। तो यहाँ पर आपको मिलता है एक बैक केस इसके अंदर जो है प्योरली, एंड इसके बाद यहाँ पर आपको मिलता है फिर इसके बाद यहाँ पर आपको मिलता है यूजर मैनुअल्स और यहाँ पर सिम्स टूल किट। इसके अंदर आता है ये एक टाइप सी केबल और इसमें जो केबल का साइज है, जो आपको शेप है वो आपको एल साइज में देखने को मिलेगा और ये कहीं ना कहीं एक तरीके से यूजफुल भी है। इसके साथ में आता है ये एक पैंतालीस वाट का चार्जर, जिससे अगर आप स्मार्टफोन को चार्ज करते हो तो नियरली ये आपका वन आवर यानी कि fifty to fifty five minutes लेगा पूरा हंड्रेड परसेंट चार्ज होने के लिए। एक घंटे के अंदर ये स्मार्टफोन पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट चार्ज हो जाएगा। एंड then इसके बाद ये है एक बैक केस इसके अंदर मिलता है। बैक केस में यहाँ पर ये मिलता है एक स्टिकर और ये स्टिकर इसको आप अपने मोबाइल पे भी अप्लाई कर सकते हो अगर आप इसे अप्लाई करना चाहते हो। Then यहाँ पे मिलता है ये एक टेम्पर्ड ग्लास। टेम्पर्ड ग्लास भी जो है इन्फिनिक्स के, यानी कि लास्ट टाइम इन्फिनिक्स ने एक और स्मार्टफोन लॉन्च किया था Infinix Note thirty five G, उसमें भी टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिला था और यहाँ पर भी एक टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिलता है। इसके अंदर आपको एक पेपर मिलता है जिससे आप अपने टेम्पर्ड ग्लास को साफ कर सकते हो। तो साफ करने के लिए एक वाइपिंग पेपर इसके अंदर दिया गया है।
तो ये ये है वो एक वाइट पेपर जिससे आप टेम्पर्ड ग्लास को पूरी तरीके से साफ कर सकते हो। और ये है एक बैक केस। बैक केस का जो क्वालिटी है वो आपको डिसेंट देखने को मिलता है, पूरी तरीके से सिलिकॉन बैक केस है, तो ठीक डिसेंट लेवल का है। तो यहाँ पे गाइस अगर आप बॉक्स को देखो तो बॉक्स की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की यहाँ पर आपको बॉक्स देखने को मिलती है। इसके अंदर आपको यहाँ पे आप अपने चार्जिंग को प्लग कर सकते हो एंड then इसके बाद यहाँ पर ये जो मोबाइल है, मोबाइल को आप इसके अंदर इस तरीके से प्लेस कर सकते हो। तो ये एम्पलीफाई का भी आपका काम करने को एम्पलीफाई का आपका बेसिकली काम करेगा। और यहाँ पर आपका जो भी आपका साउंड है वो साउंड आपको यहाँ से आएगा। तो मैं इसका नेक्स्ट टाइम टेस्ट करूँगा, फिलहाल अभी इतना टाइम नहीं कि मैं इसको टेस्ट आउट करूँ, बट यस यहाँ से आपका साउंड बूस्ट होगा, तो ये बूस्टिंग के लिए दिया गया है। और यहाँ पर आपको बॉक्स को भी उस तरीके से फिट करना होगा। तो ये है हमारा infinix G T ten Pro। और यहाँ पर इन्फिनिक्स का मुझे एक बात काफ़ी अच्छा लगता है कि ये जो है अपने जितने भी सारे स्मार्टफोन्स होते हैं, चाहे नोट सीरीज हो, हॉट सीरीज हो, सब में आपको इस तरह का एक प्रोटेक्शन लेयर्स देती है। और यहाँ पर ये जो है इसका लुक आपको ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देखो तो इसका जो लुक है ये पूरा का पूरा जो नथिंग फोन है, नथिंग फोन का पूरा नथिंग फोन से पूरा का पूरा इंस्पायर्ड है। इसको कॉपी नहीं कह सकते, कॉपी भी कह सकते, बट कहीं ना कहीं ये इंस्पायर्ड है। तो यहाँ पर आपको वन जीरो एट मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा मिलता है, थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। यहाँ पर आपको मिलता है volume up and down button, power button के ऑप्शन है। यहाँ पर आपको स्पीकर देखने को मिलता है और ऊपर की तरफ भी यहाँ पर आपको स्पीकर मिलता है, यानी कि डबल स्पीकर आपको मिलता है। Charging port, headphone jack and then उसके बाद यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको सिम स्लॉट मिलता है, जिसमें आप गाइस यहाँ पर दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड को आप इसके अंदर यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको दो सिम कार्ड यूज़ करने का और एक मेमोरी कार्ड को यूज़ करने का इसके अंदर ऑप्शन देखने को मिलता है। ओवरऑल अगर मोबाइल का वेट देखें तो ये मोबाइल आपको लाइट वेटेड फील होगा। जब भी आप इसको हाथ में कैरी करोगे तो बिल्कुल भी आपको हैवी वेट जैसा सा बिल्कुल भी ऐसा फील नहीं होगा जब इसको आप हाथ में कैरी करोगे। ये इन्फिनिक्स का अब तक ऐसा फर्स्ट स्मार्टफोन है जिसमें आपको कंप्लीटली एक यूनिक टाइप का लुक आपको देखने को मिलता है। और अगर आप इस स्मार्टफोन का साइड का जो इफेक्ट अगर आप देखो तो साइड में जो आपको इफेक्ट देखने को मिलता है वो मोस्टली आपको आईफोन की तरह देखने को मिलता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे अपने इस आईफोन में तो यहाँ पर आपको तो ओवरऑल अगर आप इसको देखो तो ये जो है मेरे हाथ में इन्फिनिक्स जीरो ट्वेंटी इसका लुक और आपको इस दोनों स्मार्टफोन का लुक आपको देखने मिलेगा ऑलमोस्ट सिमिलर। आईफोन में अगर आप देखो तो मोस्टली ये आईफोन से भी कहीं ना कहीं इंस्पायर्ड है। साइड का जो ग्लॉस इफेक्ट है आपको वैसे देखने को मिलता है। अगर आप मैं बात करूँ हैवी की तो यहाँ पर ये जो स्मार्टफोन है इन्फिनिक्स का जी टी पे थोड़ा सा आपको हैवी फील हुआ as compare to Infinix zero twenty. तो गाइस यहाँ पर मैं मुझे कमेंट में जरूर बताना कि ये जो स्मार्टफोन है इसको मैं और कौन कौन से स्मार्टफोन के साथ में इसको कंपैरिजन करूँ, because मेरे पास मैंने और भी कई सारे स्मार्टफोन के जो अनबॉक्सिंग है, रिव्यूज है, वो कंपैरिजन मैंने बहुत सारे टॉपिक कवर किया है। तो यहाँ पर मैंने और ये जितने भी सारे आप स्मार्टफोन्स आप देख रहे हो ये सारे स्मार्टफोन्स के जो unboxing and reviews and comparison है वो सारे के सारे मैंने कवर किया यहाँ पर। तो मुझे यहाँ पर कमेंट में जरूर बताना कि इसमें से कौन सा स्मार्टफोन है जिसके साथ मैं इस इन्फिनिक्स के G T ten Pro smartphone को कंपेयर करूँ। ये जितने भी सारे स्मार्टफोन देख रही है सारे स्मार्टफोन इस infinix G T ten Pro के साथ में मैं कंपेयर कर सकता हूँ। इन्फिनिक्स के मेरे पास नोट सीरीज के सारे स्मार्टफोन्स है, Redmi Note twelve five G Pro, Redmi eleven twelve Pro है, रियलमी इलेवन प्रो है, सारे के सारे स्मार्टफोन्स यहीं पर आपको देखने को मिल जाए। तो ये जितने भी सारे आपको स्मार्टफोन्स यहाँ पे दिख रहे हैं ये सारे स्मार्टफोन का अनबॉक्सिंग, रिव्यू, कंपैरिजन मैंने यहाँ पे कवर किया है। तो मुझे कमेंट में जरूर बताना कि जी टी टेन Pro का मैं इन स्मार्टफोन में से कौन से स्मार्टफोन के साथ में कंपैरिजन करूँ, या तो मेरे पास है ये एक टेक्नो का टेक्नो पोवा थ्री, इसके साथ भी कंपैरिजन करना चाहिए कि नहीं, कमेंट में जरूर बताना। तो अभी जो स्मार्टफोन है इसका सेटअप प्रोसेस यहाँ पे पूरी तरीके से कंप्लीट करते हैं।
तो जैसे आप स्मार्टफोन का जो सेटअप प्रोसेस है वो आप कंप्लीट करते हो तो स्मार्टफोन का जो लुक है वो आपको ऐसे लेवल में देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल यहाँ पे आप जैसे पूरा सेटअप कंप्लीट करते हो तो एक्जैक्टली आपको जो यूआई सिस्टम है वो मोस्टली केसेस में आपको जो इन्फिनिक्स का जीरो ट्वेंटी है, इन्फिनिक्स जीरो ट्वेंटी एंड यहाँ पर इन्फिनिक्स का एक नोट थर्टी फाइव जी वाला स्मार्टफोन है, दोनों स्मार्टफोन में आपको almost same to same level का यूआई देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पर पूरा का पूरा इसमें आपको कुछ एप्लीकेशन ऐसे मिलेंगे जिन्हें आप डिलीट कर सकते हो, कुछ ऐसे मिलेंगे जिन्हें आप डिलीट नहीं कर सकते हो। ओवरऑल लेकिन जो यूआई सिस्टम जो मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहा है काफ़ी स्मूथ एंड काफ़ी स्मूथ लेवल का आपको देखने को मिल रहा है। एंड इसके बाद यहाँ पर आप इसके मोबाइल के सेटिंग्स में जाओगे, माई फोन्स में, तो यहाँ पर आपको मोबाइल के फीचर्स देखने को मिल जाएंगे ऑलरेडी। तो इसमें एंड्रॉइड थर्टीन का सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिलता है और यहाँ पर वन जीरो एट मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा, फ्रंट में thirty two megapixel camera, eight G B का यहाँ पर रैम है और यहाँ पर एट जी बी आप एक्सपांडेबल कर सकते हो, to fifty six G B का स्टोरेज है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, एमोलेड डिस्प्ले के साथ में आता है और ये एंड्रॉइड के लेटेस्ट वर्जन एंड्रॉइड थर्टीन के साथ में यह स्मार्टफोन अवेलेबल मिल जाता है। अब यहाँ पर इसके बाद आप इसके कैमरास के सेटिंग्स में जाओगे तो कैमरास में आपको कुछ ऐसे सिस्टम है जो आपको काफी बेटर देखने को मिलेगा। सबसे पहले इसमें मिलता है फिल्म मोड, जिसे आप इसमें सिनेमैटिक वीडियो को आप रिकॉर्ड कर सकते हो। वीडियो के मोड में अगर आप जाओगे तो यहाँ पर आप max to max four K video तक आप इसके अंदर रिकॉर्ड कर सकते हो, यानी कि आपको मैक्स टू मैक्स यहाँ पे फोर के वीडियो का सपोर्ट देखने को मिलता है। फोर के थर्टी एफ पी एस तक का वीडियो आप यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हो, ten eighty P sixty F P S, ten eighty P thirty F P S और सेवन ट्वेंटी पी का सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिलता है। और उसके बाद अगर आप इसके कैमरास के सेटिंग्स में जाओगे तो इतने सारे कैमरास के सेटिंग्स है जो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। ए आई कैमरा मिलता है जिसमें आप टू एक्स तक का जूमिंग यहाँ पे कर सकते हो। तो इसके बाद यहाँ पर आपको ब्यूटी इफेक्ट मिलता है, पोर्ट्रेट्स मिलता है, सुपर नाइट मिलता है। और उसके बाद अगर आप इसकी यहाँ पर भी टैप करो तो इसमें आपको ओवरऑल जितने भी सारे कैमरास के सेटिंग्स है जो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। Slow motion video, short video, cinematic videos आप इसके अंदर ईजिली रिकॉर्ड कर सकते हो, not bad. उसके बाद जब आप इसके मोबाइल के सेटिंग्स में जाओगे तो यहाँ पर आपको एक स्पेशल फंक्शन का ऑप्शन मिलता है जिसमें आपको यहाँ पे डाउन साइड में जब जाओगे तो यहाँ पर आपको बैकलाइट इफेक्ट है एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप जब आप टैप करोगे तो यहाँ पर आपको सारे बैकलाइट के सेटिंग्स यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। बैक साइड में यहाँ पर आपको पांच लेवल के बैकलाइट्स इफेक्ट देखने को मिलते हैं जिससे आप यहाँ पर अलग अलग टाइप के हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हो। तो ये बेसिकली नाइट में देखने को मजा आएगा। तो अब यहाँ पे गाइस इस infinix G T ten Pro का एक साउंड टेस्टिंग और यहाँ पे फोर के वीडियो का टेस्ट आउट करेंगे, साथ ही साथ हम कंपेयर करेंगे इसको इन्फिनिक्स जीरो ट्वेंटी के साथ में। मेरे पास गाइस इन्फिनिक्स का नोट थर्टी फाइव जी वाला स्मार्टफोन भी, लेकिन उसे मैं इस उसी मोबाइल से मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे दिखा नहीं सकता हूँ, बट मोस्टली केसेस में आप इसको Infinix Note thirty five G और इन्फिनिक्स जीरो ट्वेंटी के साथ में कंपेयर कर सकते हो। तो सबसे पहले हम इन दोनों स्मार्टफोन का एक नॉर्मल बेसिस का साउंड टेस्टिंग यहाँ पे चेकआउट करेंगे, साथ ही साथ फोर के वीडियो को भी चेकआउट करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले चेकआउट करेंगे अगर आप स्मार्टफोन में फोर के वीडियो को प्ले करते हो तो एक्जैक्टली इसमें क्वालिटी क्या सपोर्ट करता है। तो ये एक मैंने रैंडम सा फोर के वीडियो में प्ले किया है, तो यहाँ पर हम चेक करते हैं सबसे पहले यहाँ पर फोर के वीडियो क्वालिटी को। तो यहाँ पर मैं दो तीन वीडियो प्ले ओके, तो यहाँ पे आप देखोगे इसमें फोर के वीडियो जो सपोर्ट कर रहा है two two thousand one hundred sixty pixel यानी कि एक्जैक्टली फोर के वीडियो यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है। अब यहाँ पर अगर मैं इसी सेम वीडियो को इस इन्फिनिक्स के जीरो ट्वेंटी वाले स्मार्टफोन में जब प्ले करूँ तो यही सेम वीडियो मैंने इस इन्फिनिक्स के जीरो ट्वेंटी वाले स्मार्टफोन में मैंने प्ले किया है। इसमें देखते हैं कि क्या क्वालिटी यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है सेम वीडियो पे। तो सेम वीडियो पे जो यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है ओनली टू के का रेजोल्यूशन यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है इस इन्फिनिक्स के जीरो ट्वेंटी वाले स्मार्टफोन में। तो यहाँ पे आप मैक्स टू मैक्स देख सकते हो ओनली टू टू के का सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लेकिन यही सेम वीडियो को जब मैंने इन्फिनिक्स जी टी टेन टू ten Pro में प्ले किया तो यहाँ पर जो हाईएस्ट रेजोल्यूशन सपोर्ट कर रहा है जो कि two thousand one hundred sixty pixels, जो कि बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। अब यहाँ पर मैं एक और कोई सेकंड वीडियो प्ले करता हूँ एंड उसमें भी यहाँ पर फोर के वीडियो को टेस्ट आउट करेंगे। ये बेसिकली नाइट वाला है, इसमें प्ले करते हैं। तो नाइट वाला जो फोर के वीडियो है इसमें भी मैक्स टू मैक्स जो क्वालिटी यहाँ पर सपोर्ट कर रहा है which is around two thousand one hundred sixty pixel, यानी कि एग्जैक्ट फोर के वीडियो का सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिलता है। तो I think ये इन्फिनिक्स का एक बीस हज़ार के रेंज में आने वाला एक ऐसा पहला स्मार्टफोन है जिसमें फोर के का सपोर्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, वरना मोस्टली जिनका क्वालिटी होता है वो टू के तक का ही होता है, टू के से ज़्यादा सपोर्ट यहाँ पर देखने को नहीं करते हैं। और यहाँ पर जो विजिबिलिटी है, क्वालिटी है डिस्प्ले का, ब्राइटनेस नेट्स, वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा लेवल तक बेटर देखने को मिलेगा। तो अभी बारी है यहाँ पर साउंड क्वालिटी को टेस्ट आउट करने की। तो यहाँ पे मैंने साउंड क्वालिटी के लिए मैं इसमें हिंदी ऑडियो प्ले करूंगा जो कि है टेक्निकल गुरुजी का ये साउंड है। तो यहाँ पे मैं इसमें प्ले करूँ एक वीडियो को और यहाँ पे देखते हैं कि एक्जैक्टली क्वालिटी आपको कैसे देखने को मिलता है।
Life is all about moments और अक्सर हम चाहते हैं इन सभी मेमोरीज को बस कैप्चर कर लें, उसके लिए चाहिए होता है camera. And speaking of cameras, you know Sony is like right on top. और हमारे पास में अभी जो भी कैमराज है, जो भी आप देखने वाले वीडियो, ये भी सब सोनी से शूट हो रहा है। और आ गया ये नया नया latest Sony Z V E one. ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट।
तो यहाँ पे मैं क्लियरली जो नोटिस कर पा रहा हूँ साउंड क्वालिटी तो यहाँ के कंपैरिजन में ऊपर की तरफ अगर आप देखोगे ऊपर साइड में साउंड क्वालिटी यहाँ से ज़्यादा देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे मैं एक और प्ले करता हूँ एक सेकंड ऑडियो। तो यहाँ पे मैं प्ले करने वाला हूँ एन सी एस का एक रैंडम सा सॉन्ग। तो अभी आप प्ले करते हैं एक एन सी एस का रैंडम सॉन्ग। तो यहाँ पे आप नोटिस करोगे तो जो साउंड क्वालिटी है गाइस वो ऊपर की तरफ से आपको यहाँ पे ज़्यादा साउंड देखने को मिलेगा आउटपुट का, और यहाँ से आपको कम देखने को मिलेगा। बट ओवरऑल अगर आप देखो इसका साउंड आपको काफ़ी ज़्यादा सराउंडिंग जैसा फील होता है। तो यहाँ पे गाइस ओवरऑल अगर आप देखो तो इन्फिनिक्स का जो बॉक्स का जो पैकेजिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है और बॉक्स की क्वालिटी गाइस ट्रस्ट मी बहुत ही ज़्यादा बेटर लेवल का है। यहाँ पर आपको जो बॉक्स है बॉक्स के बैक साइड में आपको ऐसा हुक देखने को मिलता है जिसको आप कहीं कहीं होल्ड भी ऐसा कर सकते हो। No not bad guys. तो यहाँ पे गाइस फिलहाल तो अभी स्मार्टफोन को मैं थोड़ा यूज़ करूंगा, इसको एक्सपीरियंस करूंगा एंड then इसके बाद मैं इस स्मार्टफोन के रिलेटेड गाइस बहुत सारे टॉपिक यानी कि comparison, charging, battery, trend test के टॉपिक्स, बैक कवर्स के टॉपिक्स और स्पेशली बहुत सारे टॉपिक्स मैं यहाँ पे कवर करने वाला हूँ तो स्मार्टफोन को लेकर। तो अगर आप स्मार्टफोन को लेकर और भी टॉपिक्स आप चाहते हो तो आप चैनल को SUBSCRIBE कर सकते हैं, because future में मैं इसके रिलेटेड और भी बहुत सारे टॉपिक कवर करने वाला हूँ, तो उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। तो कमेंट में जरूर बताना ये इन्फिनिक्स का G T ten Pro five G आपको स्मार्टफोन कैसा लगा।